आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया है कि अगर आपके घर में खुशियाँ नहीं मिल पा रही हैं, सुख नहीं आ रहा है तो ये आठ काम कर लीजिए। तो बिना देरी के हम वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए चलते हैं।
घरों में खुशियाँ नहीं मिलती हैं, टेंशन सी रहती हैं, तो आज से शुरू कर दे ये आठ काम। हर कोई अपने जीवन में विकास, समृद्धि और स्वस्थ रहना चाहता है। हालाँकि कई बार हमारे सभी प्रयासों के बावजूद हमें दुख और परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इसका कारण कई बार घर का वास्तु भी हो सकता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर के रखे सामान के स्थान परिवर्तन से आपको फायदा हो सकता है। घर और अपने जीवन में सकारात्मकता लाने के लिए वास्तुशास्त्र बेहद महत्वपूर्ण है। आइए जानते हैं घर में खुशहाली और समृद्धि के लिए कौन सी वास्तु टिप्स अपनानी चाहिए। लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि माता रानी का आशीर्वाद आप पर बना रहे तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एक लाइक करें और कमेंट बॉक्स में दिल से लक्ष्मी माता जरूर लिखें। आप वीडियो को लाइक जरूर करें, बाद में आप लोग भूल जाते हैं। आपकी एक लाइक हमारा आगे वीडियो बनाने का मनोबल बढ़ाती हैं। नंबर एक, बृहस्पतिवार के दिन घर में कोई भी पीली वस्तु पहनना शुरू कर दे। बृहस्पतिवार के दिन घर में कोई पीली वस्तु पहनना व पीला फल खाना शुरू कर दें और हरी वस्तु से दूरी बना लें। वहीं बुधवार के दिन हरी वस्तु खानी चाहिए, लेकिन पीली वस्तु से दूरी बनानी चाहिए। ऐसा करने से घर में सुख व शांति और समृद्धि बढ़ती है और खुशियां आती हैं, वह परेशानियां दूर होती है। नंबर दो, वास्तु के अनुसार सुबह उठते ही सबसे पहले अपने मुख्य द्वार को साफ करना चाहिए और सजाना चाहिए। इससे मां लक्ष्मी, मां लक्ष्मी मंत्र की कृपा हमेशा व्यक्ति के ऊपर बनी रहती है और घर में सुख समृद्धि का भी आगमन होता है। इसके साथ सकारात्मक ऊर्जा भी घर में प्रवेश करती है। नंबर तीन, वास्तु के हिसाब से ऐसी मान्यता है कि घर के मुख्य को ऊर्जा का स्रोत माना जाता है, इसलिए घर में सकारात्मक ऊर्जा के लिए मुख्य द्वार पर आटे या फिर रंग से छोटी सी रंगोली बनाएं। इससे मां लक्ष्मी का घर में आगमन होता है और सकारात्मक ऊर्जा भी घर के अंदर प्रवेश करती है।
अगर आप सुबह सुबह उठकर रंगोली नहीं बना सकते हैं तो घर के प्रवेश द्वार पर सिंदूर या कुमकुम से उ और शुभ लाभ लिखें। इससे आपके घर कभी किसी प्रकार का रोग दस्तक नहीं देगा और आपके घर से नकारात्मक ऊर्जा भी दूर हो जाएगी। नंबर चार, माना जाता है कि जब भी आप खाना खाने बैठें उससे पहले पाँच लोगों को भोजन जरूर कराएँ, जिससे आपके घर में कभी भी धन धान्य की कमी न हो और दिन ब दिन बढ़ोतरी होती रहे। इसके लिए खाने बनाते समय पहली रोटी गाय को निकालें, एक रोटी कुत्ते के लिए, मछली को आटा खिलाएँ, पक्षियों को दाना डालें और चींटियों को चीनी व आटा खिलाएँ। ऐसा न कर सके तो कम से कम एक को जरूर खिलाएँ। जब भी मौका मिले इन पाँच में से एक को जरूर भोजन करवाएँ। अलावा ऐसा कहा जाता है कि घर के प्रवेश द्वार पर तुलसी, तुलसी उपाय और चमेली का पौधा लगाने से घर में धनधान्य का आगमन होता है और व्यक्ति को सुबह उठकर इन पौधों के दर्शन जरूर करना चाहिए। इसके अलावा हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे को डोट पवित्र माना गया है। यह पौधा अधिकतर हिंदुओं के घर में पाया जाता है। इस पौधे की रोजाना पूजा की जाती है। साथ ही देशी घी का दीपक जलाया जाता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में मेन गेट पर पौधे की जड़ को डोट लाल कपड़े में बांधकर लटका दें। इससे घर में नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश नहीं करेगी और परिवार के सदस्यों को धन की देवी मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होगी। इसके अलावा घर में उत्पन्न वास्तु दोष खत्म होगा। नंबर पाँच, सुबह उठकर सबसे पहले घर की मालकिन अगर एक लोटा पानी घर के मुख्य द्वार पर डालती है तो घर में लक्ष्मी देवी के आने का रास्ता खुल जाता है। वहीं अगर आप चाहते हैं कि घर में सुख शांति बनी रहे तो हर एक अमावस के दिन घर की अच्छी तरह सफाई करके बेकार सामान घर में न रखें। कच्ची लस्सी का छींटा देकर पाँच अगरबत्ती जलाइए। वहीं अगर आप चाहते हैं कि घर की खुशियाँ बनी रहें तो सुबह शाम पूजा घर में और मुख्य द्वार पर दीपक जरूर जलाकर रखें। सुबह शाम घर के मंदिर पूजा आरती जरूर करें। नंबर छह, अगर आप घर में खुशियों का आगमन चाहते हैं तो इसके लिए घर में लाफिंग बुद्धा को लाएँ, क्योंकि लाफिंग बुद्धा को सुख समृद्धि का प्रतीक माना गया है।
वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में लाफिंग बुद्धा को रखने से सुख शांति प्राप्त होगी और परिवार के सदस्य को आर्थिक तंगी का सामना नहीं करना पड़ेगा। इसके अलावा अगर आपने बेडरूम में डूबता जहाज, महाभारत युद्ध या हिंसक पशु पक्षी की तस्वीर लगाकर रखी है तो इससे दाम्पत्य जीवन में तनाव उत्पन्न हो सकता है, इसलिए इन्हें आज ही हटा दें। नंबर सात, झाड़ू न लगाएं। आप कभी भी सूर्यास्त के समय या बाद में भूलकर भी झाड़ू न लगाएं। माना जाता है कि इस कार्य को करने से धन की देवी मां लक्ष्मी नाराज होकर घर से चली जाती हैं, जिससे आपको धन की कमी का सामना करना पड़ सकता है। नंबर आठ, कपूर जलाएं। वैसे तो कपूर को पूजा के समय जलाया जाता है, लेकिन आप रात के समय सोने से पहले घी में कपूर को डुबोकर जरूर जलाएं। इसके साथ ही उसके धुएं को पूरे घर में फैलाएं। ऐसा माना जाता है कि ऐसा करने से घर में शांति बनी रहती है, साथ ही घर की नकारात्मक ऊर्जा बाहर निकल जाती है। नंबर नौ, नमक। नमक नेगेटिविटी दूर करने में बहुत ही कारगर है। आप चाहें तो नमक की एक पोटली बनाकर घर के किसी कोने में रख दें ताकि कोई उसे देख ना पाए। इससे घर में खुशियां लौट आएंगी। नंबर दस, वास्तुशास्त्र के अनुसार घर का ईशान कोण सबसे ज्यादा पवित्र और सकारात्मक फल देने वाला हिस्सा होता है। इस कोण में देवी देवताओं का वास होता है। इस कारण से जीवन में तरक्की और सफलता पाने के लिए हमेशा इस स्थान को हल्का और साफ सुथरा रखना चाहिए। इस स्थान पर पूजा स्थल बनना काफी शुभ होता है। नंबर ग्यारह, वास्तुशास्त्र में बेवजह पानी का टपकना धन हानि की तरफ संकेत करता है। वास्तु के अनुसार नल या टंकियों से पानी का टपकना शुभ नहीं माना जाता है। जिन घरों में नल का पानी टपकता है वहीं पर सुख समृद्धि ज्यादा देर तक नहीं रहती है। घर में सुख समृद्धि और शांति के लिए इस दोष को फौरन ही दूर करनी चाहिए। ज्योतिष शास्त्र में कई ग्रह शुभ फल प्रदान करते हैं, उनमें से बृहस्पति ग्रह को सुख समृद्धि और सपन्नता का कारक ग्रह होता है। जीवन में गुरु ग्रह को मजबूत करने के लिए पोंछे के पानी में थोड़ा नमक और हल्दी मिलाकर पोंछा लगाएं। इस उपाय से जीवन में हमेशा तरक्की मिलने की संभावना बढ़ जाती है। नंबर बारह, घर में प्रतिदिन ईश्वर की पूजा पाठ करके धूप दीप दिखाना चाहिए। इससे घर का वातावरण सकारात्मक रहता है।
पूजा करते समय मुख हमेशा पूर्व या उत्तर दिशा की ओर रखना चाहिए। संध्या के समय घर के प्रत्येक कोने में रोशनी अवश्य करनी चाहिए, क्योंकि अंधेरे को नकारात्मकता और बुरी शक्तियों का कारक माना जाता है। नंबर तेरह। शास्त्रों के अनुसार माना जाता है कि घर में भोजन बनाने के बाद सबसे पहले भगवान को भोग लगाना चाहिए, जिससे घर में अन्न और धन की कमी नहीं होती है। इसलिए सबसे पहले भगवान को डोट बिना जूठे किए हुए भोग लगाए और इस बात का ध्यान रहे कि किचन में कोई जूठन न रखें, जिससे कि मां लक्ष्मी नाराज हो और उनका क्रोध आप पर बरसे। नंबर चौदह। दान धर्म हिंदू धर्म में अहम माना जाता है, जिससे कि आपको थोड़ा से पुण्य मिले और आशीर्वाद मिले। इसलिए अनाज का दान देना भी शुभ माना जाता है। तब यह और अहम हो जाता है जब आप किसी भूखे को अनाज देते हैं। इससे आपको पुण्य मिलता है और भूखे व्यक्ति को अनाज। अगर आप सक्षम है तो ब्राह्मण गरीबों को भोजन या अन्नदान दे, जिससे कि पुण्य अदृश्य दोषों का नाश कर परिवार को संकट से बचाते हैं। यह दान आपका ही नहीं, आपकी आने वाली पीढ़ियों का कल्याण करेगा। नंबर पंद्रह। घर में कोई भी मशीन या उपकरण खराब है तो उसे जल्दी ठीक करवाएं या बदल लें। खराब पड़ी मशीनें या उपकरण या कबाड़ के रूप में घर में रखें। उपकरणों से घर में नेगेटिविटी बढ़ती है, जिससे घर में मानसिक तनाव, बीमारियां और क्लेश बढ़ता है। घर की उत्तर या दक्षिण पूर्व दिशा में फव्वारा रखें। माना जाता है कि इस उपाय को करने से घर में सुख समृद्धि आती है। नंबर सोलह। कई लोग पैसों का लेन देन खाना खाते खाते भी कर लेते हैं। पैसों के लेन देन से जुड़ी ऐसी आदतों को तुरंत छोड़ देना चाहिए, वरना माता लक्ष्मी आपसे नाराज हो सकती है। रुपए पैसों का लेन देन पांचों अंगुलियों से करना चाहिए, इससे आप आर्थिक तरक्की करते हैं। नंबर सत्रह। सुबह सवेरे सबसे पहले उठते ही हमें अपनी हथेलियों के दर्शन करने चाहिए। अपनी हथेलियों को देखना अच्छा माना जाता है।
अहंकार चलना।
ऐसा करने से सकारात्मक ऊर्जा आती है।
इसका स्वाद लेके
अपनी हथेलियों से ही हम कर्म करते हैं और शास्त्रों के अनुसार हथेलियों में भगवान का निवास होता है।
इसीलिए भगवान
इसलिए सुबह अपनी हथेली के दर्शन जरूर करें। नंबर 18 सुबह सवेरे किसी पक्षी की आवाज सुनना बहुत शुभ माना जाता है।
मैं आशा करती हूँ कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, सब्सक्राइब के पास वाले बेल आइकन को प्लीज़ क्लिक कर देना ताकि मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच पाए। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। Thank you everyone, thanks for watching, bye bye.